Oh I just can't believe कि ये कोर्स इतना प्रो लेवल पर होता हुआ जा रहा है एंड I guarantee कि इस कोर्स को भी मैं यहाँ बहुत ही डिटेल्ड एंड नंबर वन बनाऊंगा in Hindi. So in this video we are going to talk about advance selection tool in Photoshop with some real world examples and practical that will blow your mind. इसके अंदर ऐसे ऐसे टॉपिक्स एंड टिप्स कवर किए गए हैं जिसके बारे में शायद आप नहीं जानते होंगे और आपको इस वीडियो के अंदर बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। सो, इससे पहले वाले लेसन में हमने Photoshop के सारे मैनुअल टूल्स को देख लिया है। जो भी Photoshop के अंदर सिलेक्शंस करने का बेसिक होता है वो सारी चीजें हमने क्लियर कर ली है, ठीक है। तो वो वीडियो सिलेक्शंस करने का बेस है एंड आई हाईली रिकमेंड कि आप उस वीडियो को पहले देख लीजिए, तब जाके आपको सारा सिलेक्शंस का बेसिक्स एंड जो भी यहाँ मैनुअल टूल्स होते हैं सिलेक्शंस करने के, like this group and this lasso group, वो सारा चीज आपको क्लियर हो जाएगा। एंड इवन इसके अंदर जो भी हमारे पास ऑप्शन मिलते हैं like feather and these joining options and this anti alias वगैरह, वो सारी चीजें आपको बहुत डेप्थ में क्लियर हो जाएंगी। And we are moving to our automatic या फिर AI selection tool and that is this group. And ये हमारा जो ग्रुप है वो हमारा कंप्लीटली ऑटोमेटिक सिलेक्शंस या फिर AI बेस्ड सिलेक्शंस के ऊपर डेडिकेटेड है। ओके, सो इसके अंदर हमारे पास मेनली तीन टूल्स हैं। पहला है हमारा Object Selection Tool जो कि हमारे Photoshop 20, आई थिंक 2020 के बाद वाले वर्जन में अवेलेबल हुआ है। एंड ये जो हमारे पास बाकी दो टूल हैं, Quick Selection Tool और Magic Wand Tool, वो हमारे अर्लियर वर्जन में भी अवेलेबल थे। सो ये चीज यहाँ नोट करने वाली है, ठीक है। और you can see ये जो तीनों टूल्स है उसके शॉर्टकट की यहाँ एक ही है। एंड मैंने बताया हुआ है कि Photoshop के टूल्स का जो ग्रुप होता है उसके अंदर एक ही सिमिलर तरह के शॉर्टकट होते हैं। लाइक लैसो टूल में ये शॉर्टकट है एल, एंड हमारा उसी तरह से इस ग्रुप में भी एक ही शॉर्टकट है। सो हम इसे मैनेज करते हैं शिफ्ट से। सो अगर मैं अभी Magic Wand Tool में हूँ और मुझे स्विच करना है टूल्स को, तो मैं यहाँ से शिफ्ट डब्ल्यू करूंगा क्योंकि इस ग्रुप का जो शॉर्टकट की है वो डब्ल्यू है, ठीक है। सो शिफ्ट डब्ल्यू से हम यहाँ इसे स्विच कर सकते हैं। ओके, एंड ये हमारा इस तरह से काम करता है। सो लेट्स स्टार्ट, और हम शुरू कर रहे हैं हमारे Magic Wand Tool से, ठीक है। एंड ये यहाँ एक काम करता है, similar brightness and similar colours वाले पिक्सल्स को सिलेक्ट करता है, ठीक है। सो अभी यहाँ जैसे मैंने इसे सिलेक्ट किया तो मेरे पास ये प्रीव्यू आ रहा है टूल का, जो कि Magic Wand Tool का प्रीव्यू है। ओके, एंड you know कि हम जब भी कोई टूल सिलेक्ट करेंगे तो यहाँ उसके सेटिंग्स हमारे मेन्यू बार में नजर आएंगे। पहला हमारा वही ग्रुप है जो कि हमें लैसो ग्रुप में मिलता था, लाइक ये new selection, add, subtract and intersect. Okay, so ये यहाँ कोई नया चीज नहीं है। अगर आपको ये नहीं पता है तो आप इससे पहले वाला वीडियो देख कर आइए। ओके, उसके बाद है Sample Size, ये मैं इसके ऊपर आऊंगा। उससे पहले मैं यहाँ पर आपको इसे कैसे यूज करते हैं वो मैं आपको अभी बता देता हूँ, ठीक है। सो ये टूल को हमें सिर्फ सिलेक्ट करके यहाँ अपने जो भी पिक्सल्स होंगे या फिर जो भी एरियाज होंगे वहां पर क्लिक करना है बस। सो अभी मैंने यहाँ इस स्काई को क्लिक किया है एंड ये ऑटोमेटिकली, क्योंकि ये ऑटोमेटिक टूल है इसलिए इसने ऑटोमेटिकली ये एरिया यहाँ सैंपल किया है। बट you can ask कि ये ऑटोमेटिक टूल है पर यहाँ पर मैंने क्लिक किया और उसने इतना एरिया यहाँ सिलेक्ट किया है। इसने यहाँ जहां पर हमने क्लिक किया उसी एरिया को सिलेक्ट क्यों नहीं किया, यहाँ ये एक्सपैंड क्यों हो गया है, यू कैन आस्क दिस।
और ये भी आप यहाँ पूछ सकते हो कि यहाँ पर हमने क्लिक किया और ये हमारे पूरे स्काई को यहाँ पर सिलेक्ट क्यों नहीं किया, तो इसके पीछे जो रीजन है वो यहाँ है ये टॉलरेंस का, ठीक है। ये टॉलरेंस होता है रीच, ओके। रीच मतलब ये जो भी हम एरिया में क्लिक कर रहे हैं वो यहाँ कितना दूर तक या फिर कितने रेंज तक वो अपने पिक्सल्स को यहाँ सिलेक्ट करेगा। तो मैंने बताया कि ये जो Magic Wand Tool है वो अपने सेम तरह के ब्राइटनेस एंड सेम तरह के कलर्स वाले एरिया को सिलेक्ट करता है। इसलिए इसने क्या किया, यहाँ पर जहां पर हमने क्लिक किया, like this area is little bit blue, तो इसने ब्लू जहां जहां तक था वहां वहां तक ये एरिया सिलेक्ट किया है। बट आप बोल रहे होगे कि यस, यहाँ पर ये जो ब्लू है उसका शेड यहाँ के बाद भी थोड़ा थोड़ा यहाँ पर नजर आ रहा है एंड इसका जो ब्लू शेड है वो यहाँ भी नजर आ रहा है, ठीक है। ये वाटर ऑब्वियसली ब्लू है, तो इसने यहाँ क्यों नहीं सिलेक्ट किया, तो इसके पीछे रीजन यही है हमारा टॉलरेंस, जो कि मैं अभी एक्सप्लेन करूंगा, ओके। और इसके अलावा एक और चीज है, हमने यहाँ सिर्फ क्लिक किया है, लाइक हमने यहाँ सिर्फ एक न्यू सिलेक्शन यहाँ क्रिएट किया है। यू कैन सी यहाँ पर ये चेक्ड है, मतलब ये न्यू सिलेक्शन यहाँ क्रिएटेड हुआ है। अगर हमें और एरिया यहाँ सिलेक्ट करना है तो क्या करना है हमें, you know अगर आपको याद हो तो हमें यहाँ पर प्लस करना पड़ता है, प्लस यानी कि शिफ्ट होल्ड करना पड़ता है, या फिर यहाँ से इस ऐड टू सिलेक्शन वाले मोड को सिलेक्ट करना पड़ता है, तब जाके हमारा जो टूल है वो यहाँ प्लस शो करता है, ओके। एंड यहाँ से हम इसे प्लस करके इस तरह से ऑटोमेटिकली अपने और एरिया जो भी सिमिलर कलर वाले, सिमिलर ब्राइटनेस या फिर लाइटिंग वाले एरियाज होंगे उसे हम यहाँ पर ऑटोमेटिकली सिलेक्ट कर रहे होते हैं, ठीक है। लाइक दिस एरिया जो कि यहाँ ये सेम कलर यहाँ मैच हो रहा है, यू कैन सी हमारा जो स्काई यहाँ पर है वो इस एरिया से भी अभी मैच कर रहा है, ठीक है। इसलिए इसने ये एरिया को भी अभी सिलेक्ट कर दिया है। बट you know कि ये जो एरिया है वो इस स्काई का पार्ट नहीं है, वो इस रॉक का पार्ट है जो कि यहाँ है, लाइक दिस विंडो का पार्ट है, ओके। बट फिर भी इसने यहाँ इसे सिलेक्ट कर दिया, उसका रीजन यही है क्योंकि ये सिर्फ सिमिलर कलर शेड वाले या फिर ब्राइटनेस वाले एरियाज को सिलेक्ट करता है, ओके। एंड उसी तरह से अगर हमें इससे सब्ट्रैक्ट करना है या फिर किसी एरिया को डीसिलेक्ट करना है, यानी कि माइनस करना है सिलेक्शन को, तो हम यहाँ ऑल्ट होल्ड करते हैं या फिर सब्ट्रैक्ट मोड में जाते हैं और इसे यहाँ से मिटाते हैं, ठीक है। बट यू कैन सी मैं यहाँ पर इसे ऑल्ट होल्ड करके क्लिक कर रहा हूं तो ये कुछ ज्यादा ही एरिया यहाँ सब्ट्रैक्ट कर ले रहा है। वो क्यों यहाँ हो रहा है, उसका रीजन ही है यहाँ पर टॉलरेंस, ठीक है। सो टॉलरेंस अगेन एक ऑप्शन है यहाँ पर हमारे Magic Wand के रीच का, पहुंच का, ठीक है। सो जितना हायर ये वैल्यू रहेगा उतना हायर हमारा Magic Wand सिमिलर कलर वाले शेड को एक्सपैंड करेगा। मतलब अगर मैं इसे जीरो करता हूँ, ठीक है, जीरो या फिर वन करता हूँ, ठीक है, सो ये इसका रीच अब बहुत कम होगा, मतलब कम टॉलरेंस कम रीच। तो हम यहाँ मान लेते हैं यहाँ क्लिक करते हैं तो यू कैन सी बहुत कम रीच है ये। मतलब ये क्या कर रहा है कि अभी ये क्या समझ रहा है कि हाँ मैंने इसे बोला है क्या कि अपना जो रीच है वो सिर्फ वन रखो, मतलब जो अपना सिलेक्ट करने का जो औकात है, हैसियत है, उसको जहां तक मैंने क्लिक किया है वहीं तक रखो, मतलब उसी तरह के पिक्सल्स को सिलेक्ट करो बस। तो इसने बिल्कुल एक्यूरेटली ये जो कलर का पिक्सल्स है उसी से सिमिलर जो बिल्कुल मैच करे वो इसने यहाँ सिलेक्ट किया है, ठीक है। अब जैसे जैसे मैं इसका टॉलरेंस यहाँ इंक्रीज करूंगा, लाइक टेन करूंगा और यहाँ क्लिक करूंगा तो ये और ज्यादा यहाँ एरिया सैंपल करेगा, बट विथ लेस रेंज। मतलब जो इसका रेंज होगा वो अपने ब्लूइश जहां पर हमने इसे क्लिक किया होगा वही एरिया के आसपास इर्द गिर्द यहाँ ये सिलेक्ट करेगा। और जैसे जैसे मैं इसे बढ़ाऊंगा, लाइक इसे अगर मैं 50 कर देता हूँ तो यहाँ ये यू कैन सी क्लिक करूंगा मैं और ये पूरा एरिया यहाँ पर सिलेक्ट हो जाएगा, ठीक है। और ज्यादा यहाँ पर बढ़ाऊंगा लाइक हंड्रेड, तो यू कैन सी अब ये पूरा एरिया जहां जहां पर ब्लू है वहां ये सिलेक्ट कर रहा है। So this is our magic wand tool. यहाँ पर ये ग्रीनिश हो जा रहा है हमारा वाटर, यहाँ पर ब्लू नहीं दिख रहा है इसे, इसलिए यहाँ ये यहाँ तक हमारा सिलेक्शन रोक दे रहा है। एंड यू कैन सी यहाँ पर ये जो सिलेक्शन है वो यहाँ पर कंप्लीट नहीं है। कंप्लीट यानी कि हमारा जहां जहां सिर्फ ब्लू है वहां वहां ये हमारा एरिया सिलेक्ट कर रहा है, ठीक है। सो ये यहाँ कंप्लीट नहीं है। अगर हमें इसे कंप्लीट करना है तो हमें शिफ्ट होल्ड करना पड़ेगा और यहाँ से इसे कंप्लीट करना पड़ेगा। एंड यू कैन सी अब इसने क्या किया, यहाँ ये पूरा एरिया हमारा सिलेक्ट कर रहा है, ये पूरा एरिया, ठीक है। यू कैन सी यहाँ भी पॉइंट आपको दिख रहा होगा सिलेक्शन, तो यहाँ भी हम शिफ्ट होल्ड करेंगे और यहाँ ये सिलेक्ट कर लेगा हमारा पूरा एरिया इस तरह से, ठीक है। तो इस तरह से आप यहाँ शिफ्ट होल्ड करके ऐड कर सकते हो या फिर ऑल्ट होल्ड करके सब्ट्रैक्ट कर सकते हो। लाइक मैं यहाँ पर ऑल्ट होल्ड करूंगा और यहाँ पर ये सब्ट्रैक्ट हो जाएगा हमारा सिलेक्शन, ठीक है। बट ये एक्यूरेट नहीं है, बात यही है सिर्फ कि यहाँ ये Magic Wand Tool एक्यूरेट नहीं है। इसके अलावा भी हमारे पास दो और टूल है जो कि यहाँ बहुत एक्यूरेट है, बट ये Magic Wand Tool बहुत समय से चला आता आ रहा है Photoshop में, इसलिए इसे अभी तक रखा गया है, ठीक है। उसके अलावा भी इसे बेटर करने का यहाँ बहुत सारा उपाय है। तो मैं इस टॉलरेंस को अभी 32 कर रहा हूँ और अभी ये जो सिलेक्शन हमारा हो रहा है वो जो सैंपल कर रहा है हमारा कलर्स को, वो यहाँ पॉइंट वाइज कर रहा है। Sample size you can see यहाँ पर सैंपल साइज का एक ऑप्शन दिया गया है, मतलब कि जहां पर भी हम इस Magic Wand से क्लिक करते हैं, ठीक है, तो वहां वो अपने टॉलरेंस यानी कि 32 रेंज तो रखेगा ही, बट वो क्या कर रहा है, हमारा जो कलर ये सैंपल कर रहा है वो यहाँ पॉइंट सैंपल कर रहा है, यानी कि जहां पर हमने क्लिक किया, लाइक मान लेते हैं कि अगर मैंने यहाँ पर क्लिक किया तो यहाँ पर ये इतना रेंज हमारा सिलेक्ट कर रहा है। बट अगर मैं इसे जूम करूं इस तरह से, ठीक है, इस तरह से जूम करूं तो यू कैन सी हमारा जो पिक्सल है वो यहाँ सिमिलर टाइप का है, इसलिए इसने इतना बड़ा यहाँ पर रेंज सिलेक्ट किया हुआ था, ठीक है। सो इसलिए जहां पर भी हम क्लिक करते हैं, लाइक पॉइंट सैंपल में हम जहां पर क्लिक करेंगे तो ये इस एरिया जहां पर हमने सिलेक्ट किया है इस पॉइंट या फिर पिक्सल को बस सैंपल करेगा, यानी कि पॉइंट मतलब एक पिक्सल को ये सैंपल करेगा और उसी के सिमिलर ये अपना कलर देखते हुए एंड लाइट देखते हुए आसपास का ये एरिया सैंपल करेगा, ठीक है। सो आपको यहाँ इसे अपने यूसेज के अनुसार यहाँ सिलेक्ट करना है। सो मैं यहाँ पर इसे यूजुअली थ्री बाय थ्री में रख सकता हूँ, लाइक ये three by three and five by five, eleven by eleven and so on, ये क्या है, तो ये हमारा है सैंपल एरिया, ठीक है। सो अभी ये पॉइंट में था, मतलब ये सिर्फ एक पिक्सल को सैंपल करेगा और उसी के सिमिलर का यहाँ और एरिया या फिर पिक्सल खोजेगा। बट अगर हम यहाँ से थ्री बाय थ्री पे क्लिक करेंगे, ओके, और यहाँ से मान लेते हैं टॉलरेंस मैं अभी फाइव रखूं, ठीक है, ताकि आपको अच्छे से समझा सकूं मैं, और यहाँ पर मैं इसे क्लिक करूं यहाँ पर, ठीक है। तो अब ये क्या कर रहा है, अब ये जहां पर भी हम इसे क्लिक कर रहे हैं, लाइक मैं यहाँ जूम कर रहा हूँ, जहां पर भी हम इसे क्लिक कर रहे हैं, लाइक यहाँ पर अगर मैं इसे क्लिक करूंगा यहाँ पर, तो यहाँ ये थ्री बाय थ्री पिक्सल्स का एक बॉक्स यहाँ क्रिएट करेगा, लाइक दिस। अगर मैं यहाँ पर आपको अच्छे से बताऊं तो अगर मैं थ्री बाय थ्री यहाँ अपना एवरेज लेता हूं तो ये थ्री बाय थ्री का यहाँ सैंपल एक बॉक्स क्रिएट करेगा, वो आपको दिखाए बिना, ठीक है। और इस बॉक्स में जितने भी पिक्सल्स होंगे, लाइक ये यहाँ व्हाइट शेड का है, तो थ्री बाय थ्री एरिया में जो भी पिक्सल्स होंगे उसको ये सैंपल करेगा और वही वही पिक्सल्स का ये सिमिलर यहाँ और एरियाज खोजेगा और उसको सैंपल करेगा, ठीक है। और अगर मैं वही टॉलरेंस अभी 32 रखूं और अभी पॉइंट की जगह मैं थ्री बाय थ्री लूं, अभी मैं यहाँ पर क्लिक करूंगा तो यहाँ ये ज्यादा एरिया अब सैंपल कर रहा है, जो कि बहुत ही सही चीज है, ठीक है। आपको इसे अपने यूज के अनुसार चेंज करते हुए रहना है, मैंने बताया अभी। सो अगर आपको कोई बड़ा एरिया सिलेक्ट करना है जहां पर एक मिक्स शेड ऑफ कलर हो, लाइक यहाँ ये ब्लू से होते हुए व्हाइट जा रहा है क्योंकि ये स्काई है एक, तो आप यहाँ पर थ्री बाय थ्री में जा सकते हो और आप इसे हर एक तरह के सैंपल साइज में इसे सिलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। और यहाँ पर टॉलरेंस आप अपने जो भी आपका एरिया है, जैसा आपका कलर है, उस हिसाब से आप यहाँ पर रखोगे, बट बाय डिफॉल्ट यहाँ ये थर्टी टू में रहता है तो आप इसे थर्टी टू में ही चेक कर सकते हो। और ऑफ कोर्स अगर आपको सिलेक्शन एक्सपैंड करना है, बढ़ाना है या फिर ऐड करना है तो आप यहाँ पर शिफ्ट होल्ड करिए और यहाँ से ऐड करिए एंड बूम, आपका यहाँ पर सिलेक्शन कंप्लीट हो गया है। Okay, and don't forget that कि यहाँ पर इसने ज्यादा सैंपल कर लिया है और इसे हम अगर Magic Wand Tool से ही रिमूव करेंगे ऑल्ट होल्ड करके तो यहाँ ये नहीं होगा, ये यहाँ पर सिमिलर पिक्सल्स वाले एरिया को भी सब्ट्रैक्ट कर देगा। तो हमें यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, you know that मैंने बताया हुआ है, हमारा हेल्पिंग Selection Tool को यहाँ काम में लाना पड़ेगा एंड वो है हमारा लेसो टूल, ठीक है। तो हम यहाँ पर लेसो टूल में स्विच करेंगे, ओके, और यहाँ से ऑल्ट होल्ड करेंगे क्योंकि हमें सब्ट्रैक्ट करना है और यहां से इसे इस तरह से सब्ट्रैक्ट कर देंगे एंड डन, हमारा यहाँ एक अच्छा सा सिलेक्शन यहाँ क्रिएट हो गया है। So don't forget lasso tools, ये हमारा हेल्पिंग Selection Tool होते हैं और ये बहुत अच्छे तरीके से यहाँ पर काम करते हैं, ठीक है। सो इस स्काई को मैंने यहाँ पर सिलेक्ट कर लिया है और अभी मैं क्या करूंगा, पहले हम मैं अपने बैकग्राउंड लेयर का, लेयर का एक डुप्लीकेट यहाँ क्रिएट करूंगा, ओके, और यहाँ से इसे मास्क करूंगा। So we are selecting our sky, okay. और अब अगर मुझे इसे मॉडिफाई करना है तो ऑफकोर्स मैं इसे कर सकता हूँ। लाइक अगर मुझे यहाँ कोई और स्काई पुट करना है इसके जगह में तो मैं यहाँ से जाऊंगा फाइल, प्लेस एम्बेडेड एंड यहाँ से कोई स्काई ले लूंगा, like this dramatic sky, okay. और यहाँ से इसे एक्सपैंड करूंगा, ठीक है, लाइक दिस, ताकि माउंटेन ना आए। तो हम इस लेयर में राइट क्लिक करेंगे और यहाँ से इसे क्रिएट क्लिपिंग मास्क करेंगे यहाँ से इस तरह से एंड बूम, हमारा जो स्काई था वो यहाँ चेंज हो गया है, ठीक है। ऑफ कोर्स यहाँ पर ये रियलिस्टिक नहीं है, पर आप इस तरह का कुछ सिलेक्शन यहाँ पर कर सकते हो, ठीक है। तो इस तरह से आप अपने Magic Wand Tool का यूज करके अपने सिमिलर ब्राइटनेस एंड कलर्स वाले एरिया को सैंपल करते हो और उसे सिलेक्ट करते हो। उसके बाद इसी टूल को सिलेक्ट करते हुए हमारे पास अपने मेन्यू या फिर सेटिंग्स बार में ये कंटिगुअस का ऑप्शन है। ये यहाँ क्या है? सो, बहुत सारे लोग यहाँ से कंफ्यूज करते हैं, तो मैं इसे अभी आपको बताता हूँ, ठीक है। सो, अगर मेरे पास कोई ऐसा, हाँ ये फोटो ऐसा है जहां पर ये एक्सप्लेन कर सकता हूं मैं। सो, मुझे मान लेते हैं इस गर्ल के अराउंड ये जो वाटर है उसे सिलेक्ट करना है। तो मैं यहाँ से Magic Wand Tool लिया और यहाँ से three by three sample size लेकर टॉलरेंस रखूंगा थर्टी टू और यहाँ से इसे क्लिक करूंगा इस वाटर में, ठीक है। तो यहाँ इसने सिलेक्ट कर दिया है हमारे वाटर को। बट यहाँ पर एक बट है एंड वो है कि मैंने अभी बताया कि हाँ ये magic wand tool similar colour वाले, सिमिलर ब्राइटनेस वाले कलर्स को सैंपल करता है, या दैट इज ट्रू। बट ये यहाँ पर ये जो वाटर है वो यहाँ पर ब्लू है, लाइक ग्रीन स्टोन में है, थोड़ा थोड़ा ग्रे भी है, और यही सेम कलर हमारे स्काई में भी है, सेम कलर हमारे पास यहाँ भी कहीं कहीं है और यहाँ भी है। तो यहाँ ये इसके पार क्यों नहीं जा रहा है और ये पार जाकर सिलेक्शन क्यों नहीं कर रहा है? हमें यहाँ बार बार शिफ्ट होल्ड करके इसे सिलेक्ट करना क्यों पड़ रहा है? हमें इसे ऐड करना है तो हमें शिफ्ट होल्ड करना पड़े। बट अगर आप चाहते हो कि हाँ एक क्लिक में वो सारे एरिया सैंपल हो जाए जो सिमिलर ब्राइटनेस और सिमिलर कलर के हो, तो आपको यहाँ कंटिग्यूअस को ऑफ करना पड़ेगा, ठीक है। ऑफ करने के बाद अगर मैं यहाँ क्लिक करूंगा तो यू कैन सी जो भी सिमिलर कलर वाले एरियाज थे, लाइक इन दिस केस इसके हैंड के नीचे भी, बीच में भी जो एरियाज थे वो यहाँ ये सैंपल कर रहा है, and which is helpful in some situations, ठीक है। हमने Magic Wand Tool लिया और यहाँ क्लिक किया तो ये इस स्काई के अलावा भी इसके सिमिलर कलर्स वाले एरियाज को यहाँ सैंपल कर रहा है। और अगर डोंट फॉरगेट दैट, और अगर आपको पूरे एरियाज को, सिमिलर एरियाज को सिलेक्ट करना है पूरे एक्सपेंडेड रेंज में, तो आप यहाँ इसका टॉलरेंस बढ़ा दीजिए, लाइक सिक्सटी कर दीजिए एंड क्लिक कीजिए, तो ये ज्यादा एरिया भी सैंपल करेगा। ज्यादा करना है और तो यहाँ इसे नाइंटी कर दीजिए एंड क्लिक, तो अब ये बिल्कुल अपना रेंज बढ़ा रहा है और यहाँ पर इतना ज्यादा एरिया भी सैंपल कर रहा है, ठीक है। उसके अलावा आपके पास ये सैंपल और लेयर्स है जो अभी एक्सप्लेन करूंगा कुछ देर में, ठीक है, क्योंकि ये सेम ऑप्शन हमारे सारे ऑटोमेटिक टूल्स में मिलते हैं। इसके अलावा आपके पास ये सिलेक्ट सब्जेक्ट का ऑप्शन आ रहा है एंड ये सिलेक्ट एंड मास्क का ऑप्शन आ रहा है। सो मैं बता दूं कि ये जो ऑप्शन आपको दिख रहे हैं select subject and select mask के, वो आपको हमारे सारे ऑटोमेटिक टूल्स को सिलेक्ट करने पर नजर आएंगे ही आएंगे, ठीक है। सो अगर मैं यहाँ Quick Selection Tool में जाऊं तो यहाँ हमारे पास इसके ऑप्शंस के साथ साथ हमारे पास select subject and select and mask के ऑप्शन आ रहे हैं जो कि ऑटोमेटिक सिलेक्ट करने के लिए काम में आते हैं ऑब्जेक्ट या फिर सब्जेक्ट को, ठीक है। मैंने इसे बताया हुआ है। सो, इस सिलेक्ट सब्जेक्ट को आप कैसे यूज करते हैं मैंने बताया हुआ है। आप इसे क्लिक करिए एंड आपके ये इमेज में कोई भी ऑब्जेक्ट जो स्टैंड आउट करता होगा उसे ये सिलेक्ट करेगा या फिर सब्जेक्ट रहेंगे उसको ये सिलेक्ट करेगा इस तरह से। And you can select this and do whatever you want. So control D to deselect. और इस सिलेक्ट सब्जेक्ट के बगल में आप देख रहे होंगे कि यहाँ पर ये एक एरो है। सो यहाँ पर अभी ये क्लाउड डिटेल्ड रिजल्ट्स पर मैंने इसे स्विच किया हुआ था। बाय डिफॉल्ट ये डिवाइस क्विकर रिजल्ट में रहता है। तो इन दोनों में यहाँ क्या डिफरेंस है? इन दोनों में डिफरेंस ये है कि अगर आपके पास क्रिएटिव क्लाउड है, जो कि आई गेस आपके पास होगा, ठीक है, अगर आपके पास Photoshop है तो, और आपका नेट ऑन होगा, तो यहाँ पर आपका ये जो क्लाउड मोड है वो यहाँ काम में आएगा और ये एक डिटेल रिजल्ट देता है when using select subject. Okay, अगर आप यहाँ डिवाइस में रहोगे, डिवाइस यानी कि इस डिवाइस में रहोगे जो भी आपका Photoshop है, तो यहाँ ये विदाउट नेट काम करेगा, विदाउट ऑनलाइन रिजल्ट्स काम करेगा, विदाउट क्रिएटिव क्लाउड काम करेगा, you know pirated Photoshop, ठीक है। तो उस केस में ये ऑफलाइन काम करेगा डिवाइस, जो कि एक क्विकर रिजल्ट्स आपको देता है, तुरंत रिजल्ट आपको देता है, ठीक है। तो अगर मैं इसे सिलेक्ट करूं क्विकर रिजल्ट्स को और यहाँ से सिलेक्ट सब्जेक्ट में क्लिक करूं तो यहाँ ये तुरंत इसे सिलेक्ट कर देगा। You can see like this.
ओके, तुरंत इसे सिलेक्ट कर दिया है। बट अगर आप यहाँ क्लाउड में शिफ्ट करते हो तो थोड़ा सा ये टाइम लेता है और थोड़ा सा ये डिटेल आपको सिलेक्शन प्रोवाइड करता है। तो यहाँ पर ये जो आपका सिलेक्ट सब्जेक्ट है वो आपके हर तरह के ऑटोमेटिक Selection Tool में रहता है। एंड इसके अलावा जो यहाँ पर सिलेक्ट एंड मास्क ऑप्शन है वो आपका एक अलग फीचर है आपके सिलेक्शन को यहाँ इंप्रूव करने के लिए, ठीक है। सो अगर मैं मान लेते हैं अगर मैं यहाँ इसे सिलेक्ट करूं सिलेक्ट सब्जेक्ट यूज करके और यहाँ इसे कंट्रोल जे करके डुप्लीकेट करूं और यहाँ से एक इसे बैकग्राउंड दे दूं, ठीक है, लाइक ब्लैक। ओके, तो यू कैन सी यहाँ पर आपको बहुत सारे आर्टिफैक्ट्स एंड कुछ इनकम्प्लीट सिलेक्शंस नजर आएंगे। तो इसी चीज को यहाँ इंप्रूव करने के लिए हमारे पास होता है सिलेक्ट एंड मास्क, जो कि हमारे यहाँ पर नजर आता है, हमारे किसी भी तरह के ऑटोमेटिक Selection Tool के अंदर ये होता है। ओके, सो अगर मैं आपको इसे रियल वर्ल्ड प्रैक्टिकल करके दिखाऊं एज अ बेसिक ओवरव्यू, तो यहाँ ये इस तरह से काम करता है। लाइक मैंने यहाँ इसे डुप्लीकेट कर दिया हमारे इस लेयर को और यहाँ से मैंने सिलेक्ट सब्जेक्ट किया, यहाँ पर ये सिलेक्ट करेगा इसे। उसके बाद हमें यहाँ से इसे मास्क देना है एक, या फिर आप यहीं से सिलेक्ट एंड मास्क कर सकते हो। तो यहाँ ये सिलेक्ट भी कर देगा और इसे मास्क भी कर देगा, ठीक है। तो जैसे ही हम अपने सिलेक्ट एंड मास्क को सिलेक्ट करते हैं तो हमारे पास एक और विंडो, एक अलग तरह का विंडो यहाँ पर खुलता है, जो कि हमारे पास स्पेशली हमारे सिलेक्शंस को इंप्रूव करने के लिए काम में आता है। लाइक इसके एज, इसके जो आर्टिफैक्ट्स हैं उसे यहाँ ये कंट्रोल करता है, उसे यहाँ ये मिटाता है और आपको एक बेटर सिलेक्शन यहाँ प्रोवाइड करता है, ठीक है। लाइक दिस रिफाइन हेयर, ठीक है। And boom, you can see control Z, ये यहाँ पर इस तरह का था बाय डिफॉल्ट। और मैं इसे अगर रिफाइन हेयर में क्लिक करूं तो यू कैन सी यहाँ पर ये कितना सॉलिड यहाँ हेयर इसने सिलेक्ट किया हुआ है, जो कि बहुत ही इंप्रूव्ड। जैसे जैसे हमारा Photoshop यहाँ अपग्रेड होता जा रहा है वैसे वैसे ये ऑटोमेटिक Selection Tool यहाँ इंप्रूव होते हुए जा रहे हैं, जो कि बहुत ही बेहतरीन चीज है। और ये जो हमारा सिलेक्ट एंड मास्क फीचर है उसे मैं एक डेडिकेटेड वीडियो, जो कि इस वीडियो के बाद के बाद वाले वीडियो में आएगा, सो वो वीडियो बहुत डिटेल रहेगा, सिर्फ इसी टॉपिक के ऊपर रहेगा। मैं इसके अंदर सारे पैरामीटर्स एंड स्लाइडर्स को एक्सप्लेन करूंगा, तो आप उसे जरूर देखना, ठीक है। तो मैं इसे अनडू कर रहा हूँ भी एंड वापस से आ रहा हूँ अपने Magic Wand Tool में। तो Magic Wand Tool में हमारे पास ये सारे ऑप्शन मिलते हैं एंड लास्टली हमारे पास ये एंटी एलियाज मिलते हैं। एंटी एलियाज ऑप्शन क्या है आपको पता है, मैंने इसके पहले वाले वीडियो में बहुत डिटेल में इसे एक्सप्लेन कर दिया है, सेम वही चीज है, ठीक है। इसके बाद हमारे पास आता है हमारा Quick Selection Tool, जो कि बहुत ही अमेजिंग टूल है। मोस्ट ऑफ द टाइम आप इसे ही यहाँ यूज कर रहे हो, if not object selection tool. Equally आप यहाँ quick selection tool and object selection tool को यूज कर रहे होगे, जो कि यहाँ बेटर सिलेक्शन करने का ओनली दो टूल्स है। एंड आप यही दोनों Selection Tool यूज करके किसी भी तरह का सिलेक्शन आप कर सकते हो Photoshop के अंदर। सो, जैसे ही आप इसे सिलेक्ट करते हो तो यहाँ पर आपको ये ब्रश स्ट्रोक यानी कि एक सर्कल में एक प्लस दिखाई देगा, ठीक है। सो ये by default add to selection mode में ही रहता है। लाइक जैसे हमारा लेसो टूल में ये जो मोड था सिलेक्शन मोड, वो बाय डिफॉल्ट न्यू सिलेक्शन में रहता था, but unlike other selection tool ये Quick Selection Tool यहाँ बाय डिफॉल्ट प्लस में ही रहेगा, यानी कि ये ऐड करेगा। सो आपको यहाँ इसे ऐड करने के लिए शिफ्ट होल्ड करने की जरूरत नहीं है। सो यहाँ आप इसे इस तरह से ब्रश करके, लाइक जैसे आप ब्रश करते हो उस तरह से आप ब्रश करोगे तो यहाँ ये सिलेक्शन आपका करता हो जाएगा, नॉट कोई पर्टिकुलर एरिया या फिर पर्टिकुलर कलर। ये आपके जो भी पिक्सल्स आप सिलेक्ट करोगे, जहां पर आप ब्रश फेरोगे वहां वहां पर ये इस तरह से सिलेक्ट करेगा। Like I am selecting this माउंटेन, ठीक है। तो हम मुझे ये जो एरिया है वो अभी ज़्यादा सिलेक्ट हो गया है, तो मैं यहाँ से ऑलवेज ऑल्ट होल्ड कर सकता हूँ और यहाँ से इसे सब्ट्रैक्ट कर सकता हूँ इस तरह से, ठीक है। तो इस तरह से आपका यहाँ क्विक Selection Tool यहाँ काम में आता है इस तरह से। एंड यस, आपका यहाँ जो ब्रश है, ये जो ब्रश है क्विक Selection Tool का, उसे आप यहाँ राइट स्क्वायर ब्रैकेट की से बड़ा करते हो। Okay, so right square bracket key will make this bigger and left square bracket key will make this smaller. Okay, so आप यहाँ इस तरह से इसे स्मॉलर करते जाओगे जब आपको कोई बारीक सिलेक्शन करना रहेगा। लाइक यहाँ पर मुझे बहुत बारीकी से इसे सब्ट्रैक्ट करना है, तो मैं यहाँ पर अगर बड़ा ब्रश लूंगा तो यहाँ पर ये नहीं होगा, ठीक है। ऑल्ट होल्ड करूंगा और यहाँ से करूंगा तो यहाँ पर ये नहीं होगा। बट अगर मैं छोटा ब्रश लूंगा, लाइक छोटा करूंगा इसे और यहाँ से ऑल्ट होल्ड करके इसे इस तरह से बारीकी से ऐसे करूंगा, इस तरह से सब्ट्रैक्ट, तो यहाँ पर ये थोड़ा सा अच्छे से होगा, ठीक है। सो अभी ये ज़्यादा सब्ट्रैक्ट हो गया है, तो मैं ऑलवेज शिफ्ट होल्ड करूंगा और यहाँ से इसे इस तरह से ऐड कर दूंगा, ठीक है। जस्ट लाइक यहाँ इस तरह से, और ये हमारा सिलेक्शन यहाँ डन हो गया, ठीक है। तो इस तरह से हम अपने क्विक Selection Tool को यूज में लाते हैं और यहाँ से जस्ट फेरते हैं, यानी कि ड्रैग करते हैं, और ये हमारे सिमिलर पिक्सल्स, यानी कि जहां जहां पर हम इसे ड्रैग करेंगे, ब्रश करेंगे, वहां वहां पर ये हमारा सिलेक्शन कंप्लीट करेगा। और इस तरह से आप इसे सिलेक्ट कर सकते हो अपने जो भी एरियाज है उसको। सो अभी यू कैन सी मैंने इस माउंटेन को यहाँ सिलेक्ट किया है और मुझे अपने इमेज में कोई और एरिया लाइक इस स्मॉल माउंटेन को यहाँ सिलेक्ट करना है, तो मैं इस पर भी यहाँ अपने ब्रश को यहाँ इस तरह से ड्रैग करूंगा और इसे सिलेक्ट कर सकता हूं इस तरह से, ठीक है। और यहाँ मुझे ऐड करने के लिए शिफ्ट होल्ड करना नहीं है, यहाँ पर इसने ऑटोमेटिकली ये सिलेक्शन के बाद ये सिलेक्शन यहाँ पर ऐड कर दिया, यानी कि दो सिलेक्शन अब हम यहाँ पर कर रहे हैं, ठीक है। So we can make this precise, okay. तो मैं यहाँ से इसे ऑल्ट होल्ड करूंगा और यहाँ से इसे सब्ट्रैक्ट करूंगा इस तरह से, ठीक है। You know कि यहाँ ये एक ऑटोमेटिक Selection Tool है, तो यहाँ पर ये परफेक्ट नहीं हुआ, ठीक है। सो हमें इन दीज स्मॉल केसेस यहाँ पर हमें अपना लैसो टूल, या तो लैसो या फिर पॉलीगोनल लैसो टूल जो कि हेल्पिंग टूल होता है, उसे यहाँ इस तरह से सिलेक्ट करना पड़ेगा और यहाँ से इसे इस तरह से शिफ्ट होल्ड करके ऐड करना पड़ेगा इस तरह से, ठीक है। उसी तरह से यहाँ पर भी, यहाँ पर ये स्ट्रेट लाइन है तो हम यहाँ पर पॉलीगॉन लैसो टूल यहाँ यूज कर सकते हैं और यहाँ से ऑल्ट होल्ड करेंगे और यहाँ पर क्लिक करके इसे सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं इस तरह से। एंड लास्टली हमें इसे यहाँ ज्वाइन करना पड़ेगा और यहाँ से ये सब्ट्रैक्ट हो जाएगा। ज्वाइन करने के लिए आपको जब भी ये सर्कल दिखेगा आप वहाँ पर क्लिक करोगे और ये इस तरह से सब्ट्रैक्ट हो जाएगा। सो यहाँ हम एक बार में दो तरह का एरिया सेलेक्ट कर रहे हैं और ये हम कर रहे हैं हमारे क्विक Selection Tool से, और ये हमेशा प्लस में रहेगा, आपको ये याद रखना है, ठीक है। सो मैं यहाँ आप चाहूँ तो यहाँ से सिलेक्ट करते हुए यहाँ से कंट्रोल जे कर सकता हूँ और इसका एक सेपरेट इमेज यहाँ क्रिएट कर सकता हूँ। You can check that, okay. तो यहाँ हमने दो एरिया सेलेक्ट कर दिया है। एंड इसके बाद मैं चाहूँ तो इस माउंटेन को भी यहाँ पर सिलेक्ट कर सकता हूँ लाइक दिस, एंड ये यहाँ पर सिलेक्ट हो जाएगा इस तरह से। ओके एंड अब मैं इन तीनों अलग अलग Selections को एक ही बार में यहाँ एडजस्ट कर सकता हूँ। रिमेंबर मैंने बताया हुआ है कि आप Selections Photoshop में क्यों कर रहे हो वो आपको यहाँ पता होना चाहिए, ठीक है। Selections करने के बहुत सारे मोटिव या फिर रीजंस हो सकते हैं, आपको बस अपना जो कॉन्सेप्ट है उसे आपको क्लियर रखना है, ठीक है। तो मैं अभी इसे सिलेक्ट कर लिया एंड अगर मैं चाहूँ तो यहाँ इसी लेयर को सिलेक्ट करके यहाँ पर इस एडजस्टमेंट लेयर आइकन पर क्लिक करूंगा और यहाँ से चूज करूंगा ह्यू एंड सैचुरेशन, ठीक है। अब मैंने जैसे ही इस एडजस्टमेंट लेयर को सिलेक्ट किया तो ये जो हमारा सिलेक्शन था उसी को कंसिडर करते हुए इसने यहाँ एक इस तरह से मास्क क्रिएट कर दिया है। यू कैन सी, अगर मैं यहाँ पर ऑल्ट क्लिक करूं तो यहाँ पर आपको दिखेगा कि जो भी मैंने यहाँ सिलेक्शन क्रिएट किया था उसी को ये कंसिडर करते हुए हमें ये ह्यू एंड सैचुरेशन वाला एडजस्टमेंट लेयर यहाँ दे रहा है विद अ मास्क, क्योंकि हमने सिलेक्ट करके यहाँ इसे मास्क किया हुआ है, ठीक है। उसके बाद अगर मैं यहाँ क्लिक करूँ तो यहाँ से मैं इसके कलर्स को एडजस्ट कर सकता हूँ। यू कैन सी, अगर मैं चाहूँ तो यहाँ सैचुरेशन से इसे इस तरह से सैचुरेट कर सकता हूँ इस तरह से, ठीक है। तो ये है हमारा before less saturated and this is after. तो इस तरह से आप अपने Selections के थ्रू किसी भी तरह का एडजस्टमेंट कर सकते हो, ठीक है। अगर मैं चाहूँ तो यहाँ ह्यू से इसका जो कलर है, लाइक अभी ये ग्रीन टोन में है तो मैं इसे इस तरह से किसी भी कलर टोन में यहाँ शिफ्ट कर सकता हूँ, जो कि मुझे अभी नहीं करना है। और एक चीज यहाँ ये है कि जब मैंने ये ह्यू एंड सैचुरेशन वाला एडजस्टमेंट लेयर यहाँ बनाया तो यहाँ मेरा जो ऑब्जेक्ट या फिर सब्जेक्ट था वो यहाँ सिलेक्टेड था, इसलिए हमारा जो यहाँ एडजस्टमेंट लेयर ऐड हुआ वो इस Selections को कंसीडर करते हुए यहाँ ऐड हुआ है, ठीक है। और ये वो Selections है, white shows and black hides, मतलब जो भी मैंने सिलेक्शन किया था वो इस एरिया को किया था और इसी से इसने ये ह्यू एंड सैचुरेशन का जो एडजस्टमेंट लेयर है वो यहाँ इसने जनरेट या फिर ऐड किया है। अब जो भी हम यहाँ करेंगे अपने hue and saturation adjustment layer वाले सेटिंग्स पर, वो उसका जो इफेक्ट होगा वो इसी एरिया पर अफेक्टेड होगा, ठीक है। तो ये चीज आपको यहाँ ध्यान रखना है। उसके अलावा अगर मैं आपको किसी और एग्जाम्पल को यहाँ शो करूं लाइक दिस वन, ठीक है। और अभी मैं जा रहा हूँ अपने Quick Selection Tool में और यहाँ से इसे इस तरह से सिलेक्ट कर रहा हूँ, तो हमें ड्रैग करना है बस एंड ये हमारा सब्जेक्ट यहाँ सिलेक्ट हो जाएगा। ये जो मैं अभी कर रहा हूँ सब्जेक्ट को यहाँ सिलेक्ट कर रहा हूँ, उसके लिए डेडिकेटेड हमारे पास ये ऑप्शन है सिलेक्ट सब्जेक्ट का। तो मैं चाहूँ तो इसे भी यहाँ पर क्लिक करके इसे कर सकता हूँ, बट मैं यहाँ पर इसे सिलेक्ट कर रहा हूँ लाइक दिस, ठीक है, जैसा भी यहाँ ये हो। एंड ये यहाँ पर काफी अच्छा इसने सिलेक्शन यहाँ कर दिया है, ठीक है। अगर आपको सटीक करना है एज में Selections तो आपको यहाँ ऑल्ट होल्ड करके इसे स्क्रॉल व्हील से जूम करना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ से आप सब्ट्रैक्ट ऑल्ट होल्ड करके या फिर ऐड शिफ्ट होल्ड करके आप कर सकते हो। लाइक मुझे ये एरिया ऐड करना है तो मैं यहाँ से प्लस में रखकर इसे, जो कि बाय डिफॉल्ट रहता है, आपको शिफ्ट होल्ड करने की जरूरत नहीं है। ओके, इस तरह से एंड इस तरह से मैं इसके हेयर को भी यहाँ सिलेक्ट कर लेता हूँ। ओके, तो मैंने यहाँ इसे सिलेक्ट कर लिया है। अब मैं चाहूँ तो इस लेयर का यहाँ एक डुप्लीकेट लेकर इस पर एक मास्क क्रिएट करूंगा, ठीक है। सो ये रहा हमारा मास्क। अब अगर मैं चाहूँ तो इसी लेयर के ऊपर एक यहाँ कर्व्स एडजस्टमेंट लेयर लगा दूंगा एंड अगर मैं इसे अभी छेड़ूं तो ये हमारे पूरे इमेज को यहाँ अफेक्ट कर रहा है। बट अगर मैं इस कर्व्स लेयर को इस एरिया, ये जो हमारा एरिया है जिसे मैंने अभी सिलेक्ट किया था, उसी पर लिमिट करना चाहूं तो मैं यहाँ से क्या करूंगा, you know that मैंने बताया हुआ अपने मास्किंग वाले क्लास में, तो मैं या तो इस पर राइट क्लिक करके यहाँ से क्लिपिंग मास्क क्रिएट करूंगा ताकि इसका जो इफेक्ट है वो इसके नीचे वाले लेयर पर क्लिप हो जाए, यानी कि लिमिट हो जाए। अब मैं इसे इस तरह से छेड़ूंगा तो यहाँ ये हमारे केवल सब्जेक्ट को यहाँ अफेक्ट करेगा, ठीक है। अगर आप चाहो तो इस क्लिपिंग मास्क को क्रिएट करने के बजाय आप यहाँ इसी मास्क को, मतलब you know कि हर एक एडिशनल लेयर जो भी हम यहाँ ऐड करते हैं Photoshop में एज अ लेयर, वो यहाँ एक मास्क के साथ आता है, ठीक है। तो हम चाहे तो इस वाले मास्क को, मतलब जो भी हमारा सब्जेक्ट वाला मास्क है उसके मास्क को हम ऑल्ट होल्ड करेंगे और यहाँ से इसे डुप्लीकेट कर सकते हैं हमारे अपर वाले लेयर में, मतलब हमारे कर्व्स वाले लेयर में, क्योंकि हमारा ये जो कर्व्स है उस पर भी यही सब्जेक्ट वाला मास्क है, तो हमें यहाँ इसे क्लिपिंग मास्क करने की जरूरत नहीं है। अब ये इसी मास्क या फिर इसी सब्जेक्ट के ऊपर, अ, यहाँ लिमिटेड रहेगा। अब मैं चाहूँ तो इस पर कुछ भी एडजस्टमेंट कर सकता हूँ, लाइक इससे थोड़ा ब्राइट कर सकता हूँ एंड थोड़ा सा इस पर कॉन्ट्रास्ट क्रिएट कर सकता हूँ। चाहूँ तो इसके डार्क मोस्ट पॉइंट पर क्लिक करके इसे फेड कर सकता हूँ इस तरह से। उसी तरह से व्हाइट मोस्ट पार्ट को भी फेड। तो ये है बिफोर एंड ये है आफ्टर। ओके, सो इस तरह से हम अपने Selections को सिर्फ सब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट या फिर बैकग्राउंड रिमूव करने के लिए नहीं, बल्कि इस तरह के, अ, एडजस्टमेंट्स के लिए भी कर रहे होते हैं, जो कि आपको जानना बहुत जरूरी है एज अ प्रैक्टिकल, ठीक है। उसके अलावा यू कैन सी इस सब्जेक्ट का जो फेस है वो यहाँ एडिटेड है और इस पर एक रेड टोन आ रहा है, और I know कि ये जो हेयर है इनका रियल है बट ये फेस थोड़ा सा एडिटेड है। तो मैं इसमें से अगर रेड्स को सब्ट्रैक्ट करना चाहूँ तो मैं यहाँ से इस आरजीबी, अ, चैनल पर क्लिक करूंगा और यहाँ से रेड्स चूज करूंगा। उसके बाद मैं सिंपली इस रेड चैनल को थोड़ा सा नीचे की तरफ करूंगा और यू कैन सी मैं इसके फेस से रेड्स सब्ट्रैक्ट कर रहा हूँ। ये है हमारा बिफोर फुल रेड एंड एक डार्कर टोन में, एंड ये है आफ्टर जो कि थोड़ा सा अभी मैच कर रहा है हमारे बैकग्राउंड से। थोड़ा सा मैं इसे, अ, वापस से रेड इंक्रीज कर रहा हूँ एंड इस तरह से मैं इसे एडिट कर रहा हूँ, ठीक है। तो मैंने सिर्फ हाईलाइट से इसका जो रेड, अ, टोन था वो यहाँ रिमूव किया है और you know कि ये जो कर्व है उस पर एक मास्क है, तो यहाँ ये सिर्फ हमारे सब्जेक्ट के फेस को अफेक्ट करेगा। उसके बाद अगर मैं चाहूँ तो इसी कर्व लेयर का एक डुप्लीकेट लूंगा, लाइक यहाँ से एक डुप्लीकेट या फिर कंट्रोल जे करके डुप्लीकेट। तो मैंने जैसे ही इसे डुप्लीकेट किया तो इसका जो इफेक्ट था वो यहाँ डबल हो गया, यू कैन सी डबल हो जा रहा है। और अभी मैं क्या कर सकता हूँ, इसी सेकंड वाले कर्व एडजस्टमेंट्स के मास्क को मैं सिलेक्ट करूंगा और यहाँ से कंट्रोल आई करके इसे इन्वर्ट कर सकता हूँ। इसका मतलब क्या होगा कि पहला वाला जो हमारा कर्व रहेगा वो रहेगा हमारा सब्जेक्ट के लिए, subject retouching, okay. And third जो हमारा है वो यहाँ बैकग्राउंड के लिए, ठीक है। तो ये है फॉर बैकग्राउंड, ओके। अब मैं चाहूँ तो इस बैकग्राउंड को यहाँ एडजस्ट कर सकता हूँ। तो मैं पहले तो इसे डबल क्लिक करूंगा और यहाँ से जो भी मैंने किया था वो इसी का डुप्लीकेट है, यू नो दैट, और ये मेरा सब्जेक्ट के लिए था। तो मैं इसे पहले रीसेट करूंगा यहाँ पर क्लिक करके, तो ये रीसेट हो जाएगा हमारा बैकग्राउंड। और अब मैं क्या करूंगा, इस बैकग्राउंड लेयर का जो हाईलाइट्स है थोड़ा सा इसे डाउन करूंगा, इस तरह से। ओके, और मिड टोन्स हमारा वही सेम रहेगा, बस गेन डाउन रहेगा, मतलब बस हाईलाइट डाउन रहेगा, ठीक है। उसके बाद मैं यहाँ से आरजीबी से ब्लू सिलेक्ट करूंगा और ब्लू को मैं थोड़ा सा नीचे करूंगा और इस पर थोड़ा सा येलो टोन दूंगा। And have a look at this, amazing right. अब ये इमेज सही से मैच लग रहा है। सो ये है हमारा बिफोर एंड ये है आफ्टर। एक फिल्म लुक यहाँ आ गया है जो कि बहुत ही बेहतरीन है। अब अगर आप चाहो तो फॉर प्रैक्टिस आप इसी लेयर, बैकग्राउंड लेयर के ऊपर एक लेयर क्रिएट करो, टेक्स्ट लो और यहाँ से ऐड कर दो एक टाइटल। तो मैं इसे नेम दे रहा हूँ फिल्म लुक। अभी यहाँ पर ये नहीं दिख रहा है क्योंकि सब्जेक्ट लेयर के पीछे है ये, क्योंकि हमारा सब्जेक्ट यहाँ कटआउट है। तो मैं इसे ड्रैग करके यहाँ लाऊंगा और इसका जो फॉन्ट रहेगा मैं यहाँ पर इसे थोड़ा सा एक अलग स्टाइल में दूंगा, ठीक है। This one is good. Okay, तो मुझे इसका कलर चेंज करना है, तो मैं इस टेक्स्ट लेयर पर डबल क्लिक करूंगा और यहाँ से इसका कैरेक्टर पहले ओपन करके इसे रीसेट करूंगा, ठीक है। So make this zero and हमारा साइज ठीक है, I don't know two hundred में भी। उसके अलावा इसका जो कलर है मैं यहाँ पर ऑरेंज रख रहा हूँ, यानी कि येलो रख रहा हूँ इस तरह से, ठीक है। अब यहाँ पर ये फिल्म लुक वाला टाइटल लग रहा है। थोड़ा सा ग्रीन टोन की तरफ जाऊंगा और यहाँ से ओके करूंगा। ओके, यहाँ से ओके करूंगा और इसी टेक्स्ट लेयर को मैं यहाँ सिलेक्ट करूंगा, यहाँ पे प्लेस कर लेता हूँ इसे, और इसी टेक्स्ट लेयर को सिलेक्ट करते हुए यहाँ से जाऊंगा एफएक्स आइकन पर, जो कि हमारा लेयर स्टाइल्स आइकन है। यहाँ से मैं चूज करूंगा ड्रॉप शेडो और इसका जो आ, कलर रहेगा वो यहाँ येलो या, या फिर रेड रहेगा, रेड, ठीक है, ये वाला रेड, थोड़ा ऑरेंजिश रेड, ठीक है, इस तरह से। इसका एंगल अभी आ, उल्टा है तो मैं इस पर क्लिक करके, मतलब आपका जो ड्रॉप शेडो लेयर स्टाइल्स वाला विंडो है उससे अगर आप ओपन रखिएगा और यहाँ से इसे माउस पर माउस से क्लिक करके इस तरह से ड्रैग करेगा तो यहाँ पर ये इस तरह से शिफ्ट होता है, ठीक है। तो यू कैन सी हमारा टाइटल अभी इस तरह का नजर आ रहा है और यहाँ पर एक शानदार सा रेट्रो इफेक्ट आपने दे दिया है यहाँ पर। और अब मैं चाहूँ तो इसे ओके करूंगा और you can see that control T bigger and it's done. So you can see मैंने अभी अपने बैकग्राउंड के ऊपर इसे ऐड किया हमारे टेक्स्ट लेयर को। सो मैं चाहूँ तो इसे इस तरह से अपने सब्जेक्ट लेयर के पीछे भी छुपा सकता हूँ, पर मैं ऐसा करूंगा नहीं, मैं यहीं पे इसे रख रहा हूँ और थोड़ा सा इसे छोटा कर रहा हूँ। ओके एंड इट्स डन. तो इस तरह से इस एग्जांपल में आपने सीखा कि आप कैसे अपने सब्जेक्ट को अपने बैकग्राउंड से मैच करते हो और एक रेट्रो लुक देते हो, और यहाँ पर कुछ लेयर स्टाइल्स भी आपने सीखे, ठीक है। उसके बाद let's back to our quick selection tool और यहाँ पर कुछ और ऑप्शन है, ठीक है। पहला ऑप्शन तो हमारा है न्यू सिलेक्शंस, जो कि हमारा कोई काम का नहीं है ये। उसके बाद प्लस आइकन, जो कि by default add to selection में रहेगा। उसके बाद आपका subtract, you know that, alt hold करके आप इसे काम में ला सकते हो। उसके बाद आपका ये traditional way to change the brush size, hardness and spacing. Okay, उसके बाद आपका ये ब्रश का स्ट्रोक को आप इस तरह से रोटेट या फिर टिल्ट वगैरह कर सकते हो। लाइक अभी मैं इसे श्रिंक करूंगा इस तरह से, तो यहाँ पर ये श्रिंक हो जाएगा। यू कैन सी अब ये श्रिंक हो गया हमारा ब्रश, जो कि I don't know यहाँ क्विक सेक्शन में आप इसे यूज करोगे या नहीं करोगे, बट ब्रश जो कि हमारा ब्रश टूल है उस पर ये टिल्ट एंड श्रिंक वाला जो फंडा है वो काम में आता है, ठीक है। तो एंगल मैं वापस से डिफॉल्ट पर सेट कर रहा हूँ। एंड नीचे आपके पास राउंडनेस है, मतलब ब्रश का जो राउंडनेस रहेगा वो रहेगा। एंड उसके नीचे आपका रहेगा पेन प्रेशर। अभी मेरा पेन प्रेशर यहाँ सेव्ड है, यानी कि सिलेक्टेड है, क्योंकि मेरा एक पेन टैबलेट अभी कनेक्टेड है मेरे कंप्यूटर से। आपका यहाँ ऑफ में रहेगा तो आप इसे पेन अगर आप यूज करो तो यहाँ से पेन सिलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। इसके बाद आपका स्टाइलस व्हील है जो कि आपके कंप्यूटर में है, तो आप यहाँ से इसे मैनेज कर सकते हो, ठीक है। तो मैं अभी पेन प्रेशर में इसे छोड़ रहा हूँ और यहाँ से इसे ऑफ कर रहा हूँ। एंड उसके बाद आपका यहाँ रोटेशन है, आप इसे रोटेट कर सकते हो, ठीक है। लाइक 45 डिग्री आपका जो भी सिलेक्शन होगा वो 45 डिग्री के रेडियस के एंगल में ही होगा। तो मैं ये चीजें यूज नहीं करता हूँ और आपको भी नहीं करनी, मतलब 99.9% of the case quick selection tool में इसका कोई काम नहीं है। Angle, roundness and spacing and ये जो स्ट्रोक चेंज वगैरह है वो आपको नहीं करना है। सो मैं बस इसे एक्सप्लेन कर रहा हूँ, ठीक है। एंड उसके बाद हमारे पास है एनहांस एज। एनहांस एज यहाँ बाय डिफॉल्ट चेक रहता है। सो आप भी अगर इसे चेक रखते हो यानी कि ऑन रखते हो तो आपका जो भी सिलेक्शन होगा वो सॉफ्टर होगा, मतलब उसका जो एज होगा वो थोड़ा सा यहाँ सॉफ्ट आएगा। बट I don't know कि आप इसे किस किस इमेज या फिर केस पर यूज करोगे। मतलब अगर आपका कोई ऐसा एरिया है, ऐसा सब्जेक्ट या फिर ऑब्जेक्ट है जहां पर आपको हार्ड एज चाहिए तो आप इसे ऑफ रखो। एंड अगर आपके पास कुछ इस तरह का सब्जेक्ट है जो कि सॉफ्ट एज चाहता है, यानी कि सॉफ्ट एज सूटेबल होगा, तो आप यहाँ इसे ऑन रख सकते हो, ठीक है। एंड यही जो एनहांस एज है वो आपके यहाँ सिलेक्ट एंड मास्क वाले विंडो पर बहुत अच्छे तरीके से मैनेज करने के लिए मिलता है। तो अगर आप चाहो तो यहाँ इसे बाय डिफॉल्ट ऑफ भी रख सकते हो, ठीक है। ऑफ रखने पर हार्ड एज होगा, ऑन रखने पर स्मूथ एज होगा, ठीक है। उसके अलावा जो यहाँ पर सैंपल ऑल लेयर्स है उसका यहाँ क्या काम है वो हम देख लेते हैं। तो मैं यहाँ पर कोई लेयर सिलेक्ट कर रहा हूँ, लाइक this car one, and मान लेते हैं कि यहाँ पर इसका जो बाय डिफॉल्ट लेयर रहता है वो यहाँ बैकग्राउंड लेयर रहता है, और यहाँ पर मैं एक लेयर क्रिएट कर रहा हूँ और यहाँ से मान लेते हैं कि ब्लैंक ही लेयर है, ठीक है। और you can see blank layer है पर हमारा पूरा कार यहाँ दिख रहा है क्योंकि ये ब्लैंक लेयर है। इसके ऊपर अगर कोई कुछ रहेगा लाइक ब्रश स्ट्रोक रहेगा तो यहाँ ये नहीं दिखेगा क्योंकि हमारे ऊपर वाले लेयर में ब्रश स्ट्रोक लगा हुआ है। बट अगर ये ब्लैंक भी यहाँ रहे, ठीक है, और आप यहाँ Quick Selection Tool में रहोगे और यहाँ से अपने कार को सिलेक्ट करोगे तो यहाँ पर यू कैन सी मैं यहाँ पर इसे सिलेक्ट कर रहा हूँ पर यहाँ ये हो नहीं रहा है, ठीक है। ये पूरे इमेज को मेरा सिलेक्ट कर ले रहा है। वो क्यों? क्योंकि हम अभी क्या कर रहे हैं, अपने ब्लैंक लेयर को सिलेक्ट कर रहे हैं। हमें दिख तो अपना कार रहा है पर हम सिलेक्ट कर रहे हैं अपने ब्लैंक लेयर को। बट अगर मैं यहाँ से ब्रश लूं और थोड़ा सा यहाँ डैब कर दूं, मतलब ब्रश लेकर थोड़ा सा कुछ यहाँ लिख दूं या फिर सर्कल क्रिएट कर दूं, मान लेते हैं इस तरह से, आ, कोई अच्छा कलर लेकर इस तरह से, ओके। और अब मैं Quick Selection Tool लूं और इसी ब्लैंक लेयर में रखकर मैं अपने कार को यहाँ पर सिलेक्ट करने का ट्राई करूं तो यू कैन सी नहीं हो रहा है, ये हमारा सिलेक्ट हो रहा है पर ये हो रहा है सर्कल, एंड ये भी प्रिसाइज नहीं हो रहा क्योंकि हम यहाँ पर ब्रश नहीं फेर रहे हैं। अगर हम यहाँ पर ब्रश फेरेंगे तो यहाँ ये होगा इस तरह से।
ये चीज है हमारा current layer feature. Current layer मतलब जिस लेयर में हम रहेंगे उसी लेयर पर हम कुछ इफेक्ट, कोई सिलेक्शन या फिर किसी भी तरह का चेंजेस कर पाते हैं, जो कि बहुत अच्छी चीज है। आपको अगर कोई भी चीज प्रिसाइज करना है तो आपको लेयर बाय लेयर करना होगा और इसी के लिए हमारा by default sample all layers यहाँ ऑफ रहता है, ठीक है। सो अगर मेरा ये कार फर्स्ट लेयर में रहे और हमारे पास बहुत सारे लेयर यहाँ रहे, मान लेते हैं दो तीन चार, किसी में टेक्स्ट है, किसी में सर्कल है, किसी में कुछ है, और अगर हम इस कार लेयर को सिलेक्ट किए बिना इसे सिलेक्ट करने का प्रयास करेंगे तो यहाँ ये नहीं होगा, क्योंकि इस वक्त हमारा जो Photoshop है वो बाय डिफॉल्ट यही कॉन्सेप्ट फॉलो करता है कि जिस लेयर में हम रहेंगे उसी लेयर का पिक्सल्स हम एडजस्ट कर पाते हैं। सो अगर मैं अपने कार लेयर में आऊं और अब अगर इसे सिलेक्ट करूं तो यू कैन सी हमारा कार सिलेक्ट हो रहा है, क्योंकि मैं अभी अपने करंट लेयर में हूं और ये मेरा ये बैकग्राउंड लेयर है जो कि कार वाला लेयर है, ठीक है, इसलिए यहाँ ये सिलेक्ट हो रहा है। बट अगर आप चाहते हो कि मैं अपने किसी भी लेयर में रहूं और विजुअली अपने आंख से देखकर किसी भी तरह का ऑब्जेक्ट सिलेक्ट करूं और वो हमारे किसी भी लेयर से सैंपल करे, तो आप यहाँ इस सैंपल ऑल लेयर को सिलेक्ट करोगे, चेक रखोगे और अब आपको Photoshop अलाउ करेगा कि आप अपने किसी भी लेयर में रहो, कोई फर्क नहीं पड़ता है, आप अपने आंख से विजुअली जिसको आप देख रहे हो उससे आप यहाँ सिलेक्ट या फिर मॉडिफाई कर सकते हो, ठीक है। सो मैं अभी इस लेयर में हूँ, ब्लैंक लेयर है हमारा, बट मैं अगर चाहूँ तो इस सर्कल को भी यहाँ पर सिलेक्ट कर सकता हूँ। यू कैन सी इस लेयर में हमारा सर्कल नहीं है, ये ब्लैंक है, पर भी ये यहाँ सिलेक्ट कर रहा है क्योंकि हम यहाँ अपने सैंपल ऑल लेयर में है। उसी तरह से अगर मैं जाऊं और अपने कार को भी यहाँ पर सिलेक्ट करूं तो यहाँ पर ये सिलेक्ट हो जाएगा और ये हो रहा है हमारे सैंपल ऑल लेयर से, जो कि अभी है Quick Selection Tool. उसको हमने कमांड दिया हुआ है कि नो मैटर कोई भी लेयर रहे, मैं जिस पर ब्रश फेरूंगा वही यहाँ पर सिलेक्ट करूं, तो यहाँ पर ये कर रहा है, ठीक है। तो मैं सारे को यहाँ एडिट कर रहा हूँ, सारे ब्लैंक लेयर को, and we are back to our quick selection tool. And ये जो सैंपल ऑल लेयर का फीचर है वो हमारे हर तरह के टूल पर काम करेगा, ठीक है। लाइक Magic Wand Tool, यहाँ पर भी ये ऑप्शन है, Object Selection Tool यहाँ पर भी ये ऑप्शन है, and some other like spot healing brush tool, यहाँ पर भी ये ऑप्शन है। सो सैंपल ऑल लेयर्स का फंडा यही है। उसके अलावा आपको एक और चीज मैं बता दूं कि अभी यू कैन सी मैंने यहाँ पर अपना Quick Selection Tool सिलेक्ट किया हुआ है और आपको ये ब्रश मतलब सर्कल में एक ब्रश स्ट्रोक दिख रहा है और यहाँ प्लस का साइन है। अगर आपका यहाँ कैप्स लॉक ऑन रहेगा तो आपको ये नहीं दिखेगा, आपको ये इस तरह से नजर आएगा। आप कोई भी टूल सिलेक्ट करो अपने Photoshop का, लाइक अभी मैं पेन टूल में हूं तो यहाँ पर ये इस तरह से नजर आ रहा है, like one dot in the middle and four stroke, ठीक है। किसी भी टूल को आप सिलेक्ट करो यहाँ पर यही दिखाएगा ये, यू कैन सी मैं अभी अपने मार्केट टूल में हूँ, यहाँ पर ये दिखा रहा है। सो आपको यहाँ कैप्स लॉक ऑन रखना है ताकि आपको ये जो भी आपका टूल सिलेक्टेड है वो आपको यहाँ नजर आए। लाइक अभी मैं अगर Magic Wand Tool सिलेक्ट कर रहा हूँ तो यहाँ पर ये दिखा रहा है, बट अगर आपका कैप्स लॉक ऑन रहेगा तो यहाँ ये इस तरह का स्ट्रोक में दिखेगा जो कि अनोइंग है एंड आपको कंफ्यूज कर सकता है, ठीक है। तो आपको अपना कैप्स लॉक हमेशा बंद रखना है Photoshop यूज करते समय, अनलेस कि अगर आप कोई टाइटल लिख रहे हो तो आपको ऑन रखना पड़ेगा ऑब्वियसली, बट अगर आप कोई टूल्स यूज कर रहे हो then you have to Turn off the caps lock okay उसके बाद let's move on to our last tool in the auto selection tool and that is object selection tool जो कि हमारे 20 2020 वर्जन के बाद वाले वर्जन में अवेलेबल हुआ है एंड ये यहाँ पर बहुत ज्यादा पावरफुल है। एंड यहाँ ये क्या करता है, ऑटोमेटिकली हमारे सब्जेक्ट को एंड ऑब्जेक्ट को फाइंड करता है और उस पर हमें बस क्लिक करना पड़ता है या फिर ड्रैग करना पड़ता है और ये उस सब्जेक्ट को यहाँ सिलेक्ट करके दे देता है, ठीक है। तो पहला इस टूल के सेटिंग्स में हमारे पास ये ऑप्शन है ज्वाइनिंग ऑप्शन, जो कि हमारे हर तरह के Selection Tool में रहते हैं, ऐड, सब्ट्रैक्ट, इंटरसेक्ट वगैरह। मैं इसे एक्सप्लेन कर दिया हूं बहुत बार, अब मैं इसे नहीं करूंगा, ठीक है। इसके बाद हमारा है ऑब्जेक्ट फाइंडर एंड ये अभी चेक है। सो अगर ये अनचेक रहेगा तो आपका जो कर्सर है वो यहाँ पर इस तरह से नजर आएगा with a lasso and with a square, and ये जो आइकन दिख रहा है वो यहाँ Object Selection Tool का है, ठीक है। अगर आप इस ऑब्जेक्ट फाइंडर को यहाँ ऑन रखोगे तो यहाँ ऑटोमेटिकली आपका जो नेट या फिर क्लाउड वर्क करेगा और यहाँ ये ऑटोमेटिकली रिफ्रेश करके, मतलब अभी मैंने इसे क्लिक किया तो यहाँ ये रिफ्रेश कर रहा है और ऑटोमेटिकली आपके पूरे इमेज से ये ऑब्जेक्ट या फिर सब्जेक्ट को यहाँ फाइंड कर रहा है, खोज रहा है, ओके। और अब अगर मैं इसे ऑन रखकर अपना कर्सर अपने किसी भी तरह के एरिया पर फेरूंगा तो यहाँ ये ऑटोमेटिकली डिटेक्ट कर लेगा कि हाँ यहाँ पर एक रोड है, यानी कि एक ऑब्जेक्ट है, यहाँ पर एक कार है जो कि एक ऑब्जेक्ट होगा, माउंटेन एंड स्काई। तो ये हर तरह के ऑब्जेक्ट को फाइंड करता है with AI feature of course. And उसे अगर हमें सिलेक्ट करना हो तो बस हमें उसे क्लिक करना है एंड बूम, ये यहाँ पर थोड़ा सा रिफ्रेश होगा एंड हमारा स्काई यहाँ जिस पर हमने इसे हवर किया होगा वो यहाँ पर सिलेक्ट हो जाएगा। And this feature is so powerful. अब मैं चाहूँ तो क्विकली यहाँ एक एडिशनल लेयर लगाऊंगा लाइक ह्यू एंड सैचुरेशन का, और यहाँ से इसे एक सैचुरेट कर दूंगा इस तरह से, इस तरह से, ठीक है। And have a look at this before and after, ठीक है। तो इस तरह से आप अपने ऑब्जेक्ट फाइंडर का यूज करके अपने ऑब्जेक्ट या फिर सब्जेक्ट को यहाँ ट्रैक कर सकते हो, डिटेक्ट कर सकते हो विद अ ऑब्जेक्ट फाइंडर बटन, ठीक है। ये यहाँ जस्ट रिफ्रेश टूल है। उसके बाद ये जो है वो यहाँ है शो ऑल ऑब्जेक्ट का, ठीक है। तो अगर मुझे यहाँ हवर नहीं करना है, मतलब अभी मैं अपना माउस हवर कर रहा हूँ तब जाके ये ओवरले नजर आ रहा है, ओवरले नजर आ रहा है मतलब यहाँ आप इसे सिलेक्ट कर सकते हो, यहाँ पर कोई ऑब्जेक्ट या फिर सब्जेक्ट है। अगर आप यहाँ पर हवर करना नहीं चाहते हो तो आप यहाँ इस पर क्लिक कर सकते हो। ये यहाँ पर आपको क्लिक करने पर आपके इमेज में जितना भी सब्जेक्ट या फिर ऑब्जेक्ट है उस पर ये ओवरले लगा देगा एंड आपको बताएगा कि हाँ यहाँ पर कोई ऑब्जेक्ट या फिर सब्जेक्ट है, लाइक ये स्काई, ये माउंटेन, ये रोड एंड ये कार। सो मैं अभी इसे बंद कर रहा हूँ, ठीक है, उतना यूजफुल नहीं है, मैं इसे ऑफ करके ही अपना माउस यहाँ पर हवर कर सकता हूँ और इसे सिलेक्ट कर सकता हूँ। उसके बाद यहाँ पर ये गियर आइकन है, इसके अंदर आपको इसी दोनों टूल के रिगार्डिंग यहाँ ऑप्शन मिलते हैं। लाइक आपका जो ओवरले होगा कलर कैसा होगा, तो अभी मैजेंटा है, मैं इसे चाहूँ तो यहाँ पर इंडिगो कर सकता हूँ, तो इंडिगो में यहाँ पर कलर हो जाएगा, और ग्रीन चाहिए तो ग्रीन भी हो जाएगा यहाँ पर, ओके। तो मैं इसे ग्रीन पर छोड़ रहा हूँ। आउटलाइन जीरो, क्योंकि आउटलाइन नहीं चाहिए मुझे, जो भी हमारा एक्यूरेट सेक्शन है उतना ही रहे, उतना ही शो करे तो ज्यादा अच्छा है। यहाँ पर मुझे कोई आउटलाइन नहीं चाहिए। ओपेसिटी है 65%, लाइक अगर मैं यहाँ हवर कर रहा हूँ अपने कार पर तो मुझे ओवरले, ये ग्रीन ओवरले के साथ साथ यहाँ मुझे अपना कार भी नजर आ रहा है, क्योंकि ये ओवरले का 65% अभी ओपेसिटी है, ट्रांसपेरेंसी। अगर मैं इसे 100 कर दूं क्या होगा, you know that मैं यहाँ पर हवर करूंगा तो हमारा ओवरले इसे छिपा देगा, क्योंकि हमारे ओवरले का ओपेसिटी अभी 65% है, ठीक है। तो मैं इसे वापस से डिफॉल्ट पर कर रहा हूँ। उसके बाद ऑटो शो ओवरले, मतलब ये ऑटोमेटिक शो कर रहा है ओवरले। ऑलवेज शो ओवरले मतलब ऑलवेज शो करेगा overlay without clicking on this icon. Never show overlay, यहाँ पर ओवरले शो ही नहीं करेगा, ठीक है। तो मैं इसे ऑटो में स्विच कर रहा हूँ। एंड उसके बाद यहाँ पर दो ऑप्शन है, auto refresh and manual refresh. तो ये क्या है, तो ये simply automatic and manual refresh है। लाइक जब भी आप अपना इमेज ओपन करोगे तो ऑटोमेटिकली ये रिफ्रेश करता है इमेज को और वहां से डिटेक्ट करता है अपने सब्जेक्ट या फिर ऑब्जेक्ट को। सो अभी ये ऑटो में है, बट अगर आप इसे मैनुअल में करोगे तो यहाँ से आप इसे कर सकते हो। फिर आपको क्या करना पड़ेगा, बार बार इसे रिफ्रेश करना पड़ेगा, which is you don't want, ठीक है। उसके बाद एक और यहाँ पर फीचर है ऑब्जेक्ट सब्ट्रैक्ट। तो ये जो आपका फीचर है वो यहाँ अपने ऑब्जेक्ट को ऐड करने के साथ साथ यानी कि सिलेक्ट करने के साथ साथ सब्ट्रैक्ट करने का भी यहाँ फीचर देगा, जो कि यहाँ इसे चेक रखो तभी आपका ये हो पाएगा, ठीक है। मतलब आपने इसे सिलेक्ट कर लिया सिलेक्शन को, इस एरिया को, एंड अब आप यहाँ सेम जहां पर आपने सिलेक्ट किया है उसी पर हवर करो अपना माउस एंड यहाँ से ऑल्ट होल्ड करके इसे क्लिक कर दो एंड ये गॉन, आपका सिलेक्शन खत्म हो जाएगा। तो यही चीज ये ऑब्जेक्ट सब्ट्रैक्ट करता है, जो कि मैं अभी आपको रिकमेंड करूंगा कि आप इसे एज इट इज छोड़ दीजिए, ठीक है। उसके बाद ये है आपका मोड लैसो एंड रेक्टेंगल। ये क्या है, अगर आप चाहते हो कि यहाँ ऑब्जेक्ट फाइंडर आप ऑफ रखो तो आप यहाँ इस मोड को आप सिलेक्ट कर सकते हो एंड इन माय रिकमेंडेशन आप इसे ऑफ ही रखो ताकि ये रिफ्रेश ना करे बार बार, आपका Photoshop लैग ना करे, यहाँ पर ये टाइम ना ले। और अब आप यहाँ आओ इस मोड में एंड जिसको भी आपको सिलेक्ट करना है अपने इमेज में उसे आप सिलेक्ट करो इन दोनों टूल से। लाइक रेक्टेंगल अगर मैं सिलेक्ट करूंगा तो यहाँ पर मुझे बस अपने सब्जेक्ट के ऊपर इसे फेरना पड़ेगा, ड्रैग करना पड़ेगा, ठीक है। थोड़ा जगह दो इसे एंड यहाँ पर छोड़ो इसे and it's done. And you can see इसने बहुत अच्छा यहाँ पर काम किया है, ठीक है। Like these tyres, this mirror and this roof, बहुत अच्छा इसने काम किया है। एक चीज बस यहाँ पर इसने मिस कर दिया है एंड वो है ये चीज, ठीक है। और अब मुझे इसे सब्ट्रैक्ट करना है तो मैं क्या करूंगा, अपना हेल्पिंग हैंड यानी कि हेल्पिंग Selection Tool ले सकता हूं, या फिर यहीं पर आपको एक सब्ट्रैक्ट का ऑप्शन दिया जाता है जो है यही, ये मोड ही आपका सब्ट्रैक्ट करने का तरीका है। आप चाहो तो यहाँ एक रेक्टेंगल यहाँ से ऑल्ट होल्ड करके इस तरह से इस पर क्रिएट करो एंड बताओ इसे कि हाँ ये जो एरिया है वो इस सिलेक्शन का पार्ट नहीं है, आप इसे सब्ट्रैक्ट कर दो। तो यहाँ ये इसे सब्ट्रैक्ट कर देगा इस तरह से, ठीक है। स्टिल यहाँ पर थोड़ा सा एरिया अभी चाहिए आपको, तो आप यहाँ इसे शिफ्ट होल्ड करो और यहाँ से एक और ड्रैग करो रेक्टेंगल एंड यहाँ ये कर देगा इस तरह से। एक चीज यहाँ प्रॉब्लम आती है कि जब भी आप इस तरह के कोई छोटे एरिया पर अपना Object Selection Tool लेकर ये रेक्टेंगल फेरते हो तो यहाँ आपको ये इस तरह का एक डायलॉग बॉक्स देगा, couldn't find an object to select, there might not be enough edge contrast, ठीक है। इसका मतलब ये जो एरिया है वो बहुत छोटा है और यहाँ पर उसे कोई एज या फिर कॉन्ट्रास्ट नहीं दिख रहा है। तो आप यहाँ पर ऑफकोर्स इसे रेक्टेंगल मोड से लैसो टूल में सिलेक्ट कर सकते हो और यहाँ से इसे शिफ्ट होल्ड करके इसे इस तरह से लैसो में कर सकते हो। And you don't have to be precise, आप यहाँ इसे इस तरह से भी कर सकते हो एंड ये यहाँ इस तरह से इसे सिलेक्ट कर देगा, ठीक है, विच इज बहुत पावरफुल, राइट। एंड ये मेरा एक और एरिया है जो कि यहाँ इसने छोड़ा हुआ है, तो मैं यहाँ लैसो टूल लेकर ही ऑल्ट होल्ड करूंगा और यहाँ पर इसे सब्ट्रैक्ट कर दूंगा एंड बताऊंगा इसे कि ये एरिया इस कार का हमारे सिलेक्शन का पार्ट नहीं है, तो इसे रिमूव करो, ठीक है, इस तरह से।
तो ये हमारा एक बहुत ही बेहतरीन सिलेक्शन यहाँ पर हो गया है। अब मैं चाहूँ तो इसी के ऊपर एक hue and saturation additional layer लगाकर इसे कोई और कलर दे दूंगा एंड ये अब ग्रीन हो गया। Have a look at this. थोड़ा लाइटिंग इसका सुधारना है तो आप यहाँ से सुधार सकते हो, but I think it's fine. And ये है आपका before and after, what a transformation, right. So इस तरह से आपका यहाँ Object Selection Tool यहाँ काम में आता है, ठीक है। सो मैं एक और एग्जांपल आपको दिखाता हूँ जो हमारा लास्ट एग्जांपल रहेगा एंड ये है वो इमेज, ठीक है। सो अगर आप यहाँ Object Selection Tool में रहते हो और यहाँ से सिलेक्ट सब्जेक्ट करते हो, बस यहीं से नहीं किसी भी तरह के ऑटोमेटिक Selection Tool में रहोगे आप और यहाँ से अगर सिलेक्ट सब्जेक्ट करोगे या फिर यहाँ से करोगे, लेट्स ट्राई क्या होता है। अगर मैं यहाँ से सिलेक्ट करूँ इसे, थोड़ा सा हमें वेट करना पड़ेगा। एंड इसने क्या किया, हमारे इमेज में जो भी सब्जेक्ट थे उसे इसने सिलेक्ट कर दिया है, which is good. But यहाँ पर ये क्या कर रहा है, हमारे मल्टीपल सब्जेक्ट को सिलेक्ट कर रहा है, which is we don't want in some cases. मतलब मुझे हो सकता है कि मुझे सिर्फ इस सब्जेक्ट को यहाँ सिलेक्ट करना रहे, मुझे दोनों नहीं चाहिए, पर ये जो ऑटोमेटिक सिलेक्ट सब्जेक्ट का फीचर है वो दोनों को सिलेक्ट करेगा, राइट। तो इस केस में हम क्या यूज करेंगे, हमारा Object Selection Tool, ठीक है। Just change its mode to rectangle and drag it on to your subject and boom, इसने इतना परफेक्ट सिलेक्शन कर दिया है। Look at her hair, right, amazing, right. So this object selection tool is more powerful than you think, okay. अब मैं क्या करूंगा, इस सब्जेक्ट uh, को यहाँ सिलेक्ट करते हुए चाहूँ तो यहाँ एक कर्व एडजस्टमेंट लेयर लगाऊंगा और यहाँ पर थोड़ा सा इसे एडजस्ट कर सकता हूँ इसके लाइटिंग को, ठीक है। And it's looking good now, before after, ठीक है। तो मैंने इसे थोड़ा सा यहाँ ब्राइट कर दिया है। तो इस तरह से आप अपने Object Selection Tool से अपने अपने इंडिविजुअल सब्जेक्ट या फिर ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट कर सकते हो और इस तरह का चेंजेस कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद आपका यहाँ आता है सैंपल ऑल लेयर्स, वही चीज है जो मैंने बताया आपको अभी। उसके बाद है ये hard edge, hard edge you know, hard edge आपका आ, मतलब जो भी आपका सिलेक्शन रहेगा वो आपका हार्ड एज के साथ सिलेक्ट होगा। एंड लास्टली इसके बाद है ये फीडबैक, मतलब if you want to provide any feedback to Adobe then you can do this, click करो इसे एंड आप यहाँ पर ये सेटिस्फाइड और नॉट ये सब आएगा, which is I don't want, ठीक है। तो इस तरह से आप अपने Object Selection Tool को यहाँ यूज करते हो, ठीक है। सो अगेन मैं इस लेयर को यहाँ डिलीट कर रहा हूँ। For the final few minutes मैं इसी ऑब्जेक्ट टूल को यहाँ सिलेक्ट करके यहाँ से सिलेक्ट सब्जेक्ट में से क्लिक कर रहा हूँ एंड you know दोनों को सिलेक्ट करेगा एक ही साथ। एंड मान लेते हैं कि आपने सिलेक्ट सब्जेक्ट कर दिया, ठीक है। सो अब आप यहाँ क्या कर सकते हो, अपने मोड में रेक्टेंगल या फिर लेसो टूल लेकर ऑल्ट होल्ड कर सकते हो और यहाँ से किसी भी एक सब्जेक्ट को यहाँ सब्ट्रैक्ट कर सकते हो। बता सकते हो कि हाँ ये जो सिलेक्शन आपने किया है मिस्टर Object Selection Tool ने, वो यहाँ नहीं करना था। सो आप यहाँ इसे इस तरह से रिमूव कर सकते हो, which is good, right. So मैंने यहाँ एक दो बार इसे ट्राई किया पर ये थोड़ा सा सटल नहीं है, तो मैं यहाँ लेसो टूल ले सकता हूँ और यहाँ से ऑल्ट होल्ड करके इसे सब्ट्रैक्ट कर सकता हूँ।
तो इस तरह से आप अपने किसी भी टूल से या तो ऐड सिलेक्शन या फिर सब्ट्रैक्ट सिलेक्शन कर सकते हो। एंड यहाँ पर भी ये जो मोड है वो यहाँ सिलेक्शन करने के लिए या फिर सिलेक्शन हटाने के लिए भी काम में आ सकता है। एंड ये रहे हमारे वो तीन मेजर, तीन मेन ऑटोमेटिक Selection Tool या फिर AI selection advance tools जो कि आपको Photoshop में काम आएगा ही आएगा और यही Selection Tool आपका बेस है, ठीक है। आप अपना जो भी ब्लैक बेसिक सिलेक्शन से लेकर एडवांस सिलेक्शन तक इन्हीं ऑटोमेटिक Selection Tool से अपना जिस भी तरह का एरिया है उसे आप सिलेक्ट कर सकते हो और उस पर किसी भी तरह का मॉडिफिकेशन, एडजस्टमेंट्स या फिर किसी भी तरह का चेंजेस कर सकते हो। So that is it for this class और आई होप कि आपको ये वीडियो समझ में आया हो और अगर आपको कोई भी डाउट्स है तो आप इस वीडियो को कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हो और मुझे किसी भी तरह का क्वेश्चन कर सकते हो regarding this topic. Okay, so that is it for this video.